करोड़ों काम छोड़कर भगवान का नाम लेना अति आवश्यक है, बहुत ही आवश्यक है। अगर जिस किसी भी संत को पता है, जिस किसी भी साधक को ये पता है कि ये बहुत जरूरी है, तो वे अत्यधिक रूप से इस चीज़ का सेवन करते रहें, चाहे वे मानसिक हो, चाहे पांचु हो, चाहे मुख द्वारा बोला गया हो, जपा गया हो, तो इसको जरूर करें। अब देखिए इसके पीछे क्या वृत्तांत है, थोड़ा इस चीज़ को थोड़ा देरी पूर्वक जाने आप, बहुत जरूरी चीज़ है, मैं आपको बताने वाला हूँ और आपको श्रद्धा पूर्वक सुने। देखिए ये इसलिए कही गई ये बात क्योंकि ये समय है आपके जीवन को बहुत ही उन्नति पर पहुंचाने का, अर्थात ये चीज अर्थात मुख के द्वारा प्रभु का नाम सुमरन करना और किसी भी योनि में नहीं बैठ सकता, किसी भी योनि में आप इस चीज का सुमरन नहीं कर सकते, बिल्कुल भी नहीं कर सकते, क्योंकि बाकी सब योनियां भोग योनियां आती है यहाँ पर। यानी आपको अगर इन चार प्रकार की योनियों में अगर आप चले जाते हैं तो ये भोग योनियां ही होती है। इसलिए आपको निरंतरता से निरंतरता से प्रभु का नाम सुमरन करना बहुत जरूरी है। यहाँ पर देखिए नाम सुमरन का इसलिए उच्चारण करना बहुत जरूरी है क्योंकि ये नव देह बहुत ही दुर्लभ है और भगवान की कृपावश ही ये जो आपको मानव देह मिली है उनकी कृपावश ही ये मिली है, क्योंकि आप पता नहीं कितने ही लंबे अवसर से कितनी ही योनियों में और पता नहीं कितनी ही सृष्टियों में आपका आवागमन हो रहा है, बार बार आना जाना आना जाना ये लगा हुआ है। इसलिए इस चीज़ को बहुत समझना आवश्यक है और ये मान के चले आप कि ये जो अब आपको ये जन्म मिला है, आपकी स्मृति में ये आ गया है कि हाँ ये मेरी मानव देह है, इसमें आध्यात्मिक जीवन का बहुत महत्वपूर्ण रोल होता है और भगवान को पाना है इस जीवन में बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अर्थात एक ऐसी कामना रखना कि हाँ मुझे किसी प्रकार से प्रभु के माँ तक, प्रभु के मार्ग तक, यानी प्रभु के द्वार तक जाना है किसी भी प्रकार से, ये आपके भीतर एक दृढ़ संकल्प होना चाहिए। अब उसके लिए एक मनुष्य क्या करता है, तरह तरह के प्रयास करने शुरू कर देता है, तरह तरह के प्रयास करता है। अब किस तरह के प्रयास हो सकते हैं? देखिए ये प्रयास हो सकते हैं आपकी वाणी के द्वारा, आपकी मानसिक रूप से, आपकी क्रियाकलापों के द्वारा, चाहे आप माला जप करें, चाहे आप कथाओं का वाचन कर रहे हैं, चाहे आप किसी भी प्रकार से प्रभु से जुड़ने की बहुत कोशिश करते हैं आप, ताकि प्रभु प्रसन्न हो और आप पर कृपा करके और आपका उद्धार कर दे। यही चीज होती है बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए करोड़ों काम छोड़ने चाहिए क्योंकि ये मानव देह मुख के द्वारा नाम सुमरन कर सकती, अपनी चेतना को प्रभु तक लगा सकती है, समर्थ है ये, है ना, इसमें सामर्थ्य है, इस देह में सामर्थ्य है, ये मान के चलिए।
बाकी किसी में भी सामर्थ्य नहीं है, बिल्कुल भी सामर्थ्य नहीं है। आप मान ले इस चीज को, बाकी और योनियों में बिल्कुल सामर्थ्य नहीं है इस चीज को करने के लिए। अन्यथा ये जन्म बिगड़ा, यानी ये जन्म बिगड़ा तो मान के चलिए फिर पता नहीं अब फिर मौका मिलेगा या नहीं। इसलिए ये सुधारने का समय है। जितने भी भोग काटने थे आपने वो काट लिए आपने, धन से लेकर चाहे खाने से लेकर और चाहे कोई भी भौतिक संसाधनों की सुविधा से लेकर आपने अगले जन्मों में भरपूर किए होंगे, तभी इस जीवन में आके अटके हुए हैं अभी। अब ये अंतिम समय मान के चलिए और इस अंतिम समय को आपको एक सुअवसर मानकर इसको बिल्कुल अपने अंतिम चरण तक पहुंचाना है और ये सिर्फ और सिर्फ आपका कार्य होगा। इसमें कोई आपके द्वारा हस्तक्षेप नहीं करेगा। केवल मनोबल बढ़ाया जा सकता है, चंद साधुओं द्वारा, आपके गुरु द्वारा बढ़ाया जाएगा मनोबल, एक दिशा दी जाएगी, गुरु मंत्र भी दिया जाता है। और भगवान की थोड़ी कृपा रही तो आप में सद्बुद्धि रहते हुए भी आप इस कार्य, इस मार्ग पर बहुत लंबे आगे जा सकते हैं। इसलिए कहा गया है कि आपको ये बिल्कुल सुलभ नहीं है, ये मानव देह बिल्कुल सुलभ नहीं है। देखिए, मनुष्यों से अधिक आप काफी चीजें देख सकते हैं यहाँ पर। मनुष्य तो चंद मात्र संख्या में देखने को मिलेंगे, मेरे इनसे भी कई ज्यादा चीजें हैं इस संसार में। कितने ही प्राणी हैं जो बोल नहीं सकते हैं, देख नहीं सकते, उड़ने वाले पक्षी है, जानवर है, तो मनुष्य से अधिक ही यही है। इसलिए केवल और केवल जो सामर्थ्य है केवल मानव देह के अंदर है और ये देह मिलना बहुत ही दुर्लभ है। दुर्लभ इसलिए होती है क्योंकि ये देह मिलना हर किसी के बस में होती नहीं है। पता नहीं कितने ही जन्मों तक तपस्या करने के पश्चात मानव देह मिलती है और तब जाकर उद्धार होता है। इसलिए इसकी, इस देह की जो बुद्धि है, स्मृति है, उसको शुद्ध विचारों में लगाने की कोशिश करे, प्रभु के सुमरन में लगा दे जितना भी हो सके। निरंतरता से प्रयास करने से क्या होगा कि आपके लक्ष्य तक आप बहुत ही जल्दी पहुंचने लगेंगे और बहुत ही जल्दी पहुंचेंगे और बहुत ही जल्दी उद्धार होगा यहाँ पर आपका। इसलिए आपको जितना हो सके अपने उद्धार के लिए इस मार्ग पर चलना है। वो लाखों करोड़ों जन्मों का उद्धार हो जाएगा आपके, जितने भी पाप बचे हुए आपके अकाउंट में वे संपूर्ण रूप से समाप्त हो जाएंगे। अब देखिए, जब एक मनुष्य पाप खत्म होते हैं जब जाके पुण्य उजागर होता है, ऐसे नहीं होता। वरना क्या होता है ऐसी स्थिति में कि काफी सारे दुख सामने आते हैं, काफी सारी ऐसी परिस्थितियां सामने आती है जिससे कि प्रत्येक साधक के मन में ये एक, अ, ऐसा विचार उत्पन्न हो जाता है जो कि प्रभु से दूर करने वाला होता है कि इतने प्रयास करने के पश्चात भी इतनी दुविधाओं का सामना क्यों करना पड़ रहा है। ये इसलिए होता है क्योंकि नाम पहले आपके पाप काटता है सर्वप्रथम। नाम जब यानी गुरु मंत्र, इसको गुरु मंत्र कहे, चाहे आपके नाम जब बोले प्रभु का नाम, ये आपके पाप काटेगा सर्वप्रथम। पाप जैसे ही खत्म हुए और जैसे ही पुण्य उजागर होंगे तो आपके अनुकूल परिस्थितियां बनने लगेगी, और जैसे ही आपके अनुकूल ये परिस्थितियां बनेगी तो आपके हर कार्य सफल होने लगेंगे। कार्य सफल होंगे तो आपका मनोबल अपना आप ही बढ़ने लगेगा, और जैसे ही मनोबल बढ़ने लगेगा तो आपका मन में एक एक ऐसी प्रेरणा जागेगी जागेगी जिससे माध्यम से आप प्रभु के पास पहुंचने की बहुत ही बहुत ही भरसक प्रयास करने लगेगी। यानी जहाँ पर आप भाई एक एक दो दो घंटा ध्यान कर रहे हैं, प्रभु का नाम जब ले रहे हैं, वहाँ पर अब आप पूरे दिन लगे रहेंगे, ऐसा आपका आत्मबल बनने लगेगा। इसलिए कहा जाता है कि इस मार्ग पर हर समय ध्यान देते रहें, अपनी स्मृति को बार बार यहाँ पर लगाया जाए। अकस्मात विस्मरण हो जाता है तो भी कुछ नहीं, केवल उस जगह बार बार चित्त लगाना पड़ेगा। अब देखिए, जो सबसे बड़ा पाप बताया गया है वो क्या होगा। तो संत संत भी ये कहते हैं कि भगवान की, भगवान को भूल जाना, भगवान को बुद्धि के अंदर जो स्मृति है वह विस्मृति हो जाना, यानी उन भगवान को याद ना करना ही सबसे बड़ा पाप है। प्रभु को याद ना करना, उनको उनके नाम ना लेना ही सबसे बड़ा पाप है। इसलिए कहा गया है कि ये प्रभु मैं आपको कभी भूलू ना, इतना मुझ पर कृपा जरूर करे, क्योंकि ये पाप एक तरह का, अगर सोचिए आपके ये जीवन मिला हो, आप उस चीज से दूर हो गए जो प्रभु के द्वारा, ईश्वर के द्वारा रचित है पूरी माया, और वे इसलिए रची गई है क्योंकि यहाँ पर काफ़ी जीवों का भोग भी भोगने पड़ते हैं, और केवल एक मानव देह जिसका उद्धार हो सकता है मृत्यु लोक में। और सिर्फ और इस देह में आकर अगर आप ये गलती कर जाते हैं कि प्रभु का स्मरण आप भूल जाते हैं, तो मान के चलिए कि फिर आपको इस जंजाल से कोई नहीं निकाल सकता। इसलिए निरंतरता से इस मार्ग पर कार्य करते रहे और बहुत ही जल्द आपका जीवन का उद्धार होने वाला है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल से जुड़े रहें। आत्मा का सफ़र मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय श्री हरि। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।